नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है fullmarks पब्लिकेशन की बुक है Anandam Sanskrit पाठ्यपुस्तक। Class 6 के स्टूडेंट के लिए चैप्टर नंबर 4 प्रेजेंट करने जा रही हूँ, जिसमें आज मैं आपको धातुओं का परिचय दूंगी, इजी एक्सप्लेनेशन, रिटर्न अनुवाद और वर्कशीट 1 यानी कि जो भी कार्यपत्रिका है आपकी पेज 41 और 42 पे, वो भी आपको सॉल्व की हुई इस वीडियो में मिल जाएगी। वीडियो को लास्ट तक सुनिएगा ज़रूर और वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के बाद अक्सर आप भूल जाते हैं वीडियो को लाइक करना, तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। बेटा आपका सिर्फ एक चैप्टर छूट गया इस बुक का, 6 चैप्टर, जैसे ही आपकी डिमांड आएगी मैं अपलोड कर दूंगी। तो आज बच्चों आपको पढ़ाने जा रही हूँ मैं क्रिया का प्रयोग, यानी कि धातु का परिचय दे रही हूँ, चित्रों के माध्यम से क्रिया का रूप समझा दूंगी। जैसे सबसे पहले चित्र में आप देख रहे हैं क्रीडति, यानी कि बच्चा खेलता है, हंसती हंसता है, दावती दौड़ता है, खादती खाता है। ठीक है, लट लकार वर्तमान काल के एक वचन में रूप है। अगर तो पुल्लिंग है तो स हो जाएगा, अगर पुल्लिंग है तो स, लड़की है तो सा। ठीक है, दो अगर दो बच्चे होंगे तो तऊ बालऊ और ते बालिके दो लड़कियों के लिए, दो बालिकाओं के लिए। अगर ते नरहा यानी कि वे सब मनुष्य तो ता बालिका वे सब बालिकाएं। ठीक है, तो प्रथम पुरुष में पठती का मतलब आपको पता होना चाहिए, पठती पढ़ता है, पठता है दो पढ़ते हैं, पठंती वे सब पढ़ते हैं। फिर उस उसी प्रकार त्वम है, त्वम का मतलब तुम, युवाम का मतलब तुम दोनों, यूयम का मतलब तुम सब। त्वम के साथ आता है पठसी, पठता है पठत, अहम के साथ पठामी पठावे पठामे। ओके, धातुएं बेटा दो तरह की होती हैं, एक परिवर्तनीय एक अपरिवर्तनीय, यानी कि कुछ रूप तो वैसे ही चलते हैं, वो अपरिवर्तनीय जो नॉट चेंजेबल होती हैं। ठीक है, कुछ धातुओं में परिवर्तन हो जाता है, जैसे गम का रूप गच्छ में बदल जाता है, है ना, स्था का रूप तिष्ठ में बदल जाता है, दा का रूप जश में बदल जाता है, जचती जचता है जछंती, है ना, स्था का तिष्ठति तिष्ठता तिष्ठन्ति। तो आइए पाठ का अनुवाद शुरू करती हूँ स पठती से। स पठती यानी कि वह पढ़ता है, तौ पठता है वे दो पढ़ते हैं, ते पठंती वे सब पढ़ते हैं, क्रीड खेलना वह बालक खेलता है, तौ बालौ क्रीडता है वे दो बालक खेलते हैं, ते बाला क्रीडंती वे सब बालक खेलते हैं, सा बालिका हंसती वह बालिका हंसती है, ते बालिके हंसता है वे दो बालिकाएं हंसती हैं, ता बालिका हंसंती वे सब बालिकाएं हंसती हैं। धाव अश्व धावती घोड़ा दौड़ता है, अश्वौ धावता है दो घोड़े दौड़ते हैं, अश्वा धावंती सब घोड़े दौड़ते हैं। पत्रम पतती पत्ता गिरता है, पत्रे पतता है दो पत्ते गिरते हैं, पत्रानी पतंती सब पत्ते गिरते हैं। चक्रम चलती पहिया चलता है, चक्रे चलता है दो पहिए चलते हैं, चक्रानी चलंती अनेक पहिए चलते हैं। और कुछ के रूप वैसे ही चलते हैं, उन्हें अपरिवर्तनीय धातु कहते हैं। कुछ धातुओं में परिवर्तन हो जाता है, इनका प्रयोग इनके मूल रूप में नहीं होता, इन्हें परिवर्तनीय धातु कहते हैं। जैसे गम जाना, पर धातु रूप जब चलाएंगे तो गमती नहीं चलाएंगे, गच्छति गच्छता गच्छन्ति चलाएंगे। ठीक है, ये कुछ परिवर्तनीय धातु के बारे में बता दिया गया है। उसके बाद आप आ जाइए सीधा अपनी एक्सरसाइज की तरफ। शब्दों का लिंग बताना है और वचन बताना है आपको। शब्द दिया गया मुशिकाहा, यानी कि चूहिया के बारे में बताया गया, तो स्त्रीलिंग का शब्द है, बहुवचन है। अब आपको मैं लिख के बता दूं एक शब्द बेटा, स्त्रीलिंग की पहचान क्या होती है। स्त्रीलिंग में अगर एक वचन का कोई शब्द आ जाएगा तो वो शब्द होता मुशिका, ये स्त्रीलिंग का एक वचन है। अगर दो चूहियां होती तो मुशिके हो जाता, और अगर बहुवचन है तो मुशिकाहा हो जाता। ठीक है, तो स्त्रीलिंग बहुवचन का शब्द हो गया। उसी प्रकार व्यजनम पंखा, नपुंसकलिंग का शब्द है और एक वचन का शब्द है, क्योंकि दो पंखे होते तो व्यजने हो जाता और बहुत सारे पंखे होते तो व्यजनानी हो जाता। इसी प्रकार छात्राऊ पुल्लिंग का शब्द है, पुल्लिंग का शब्द है द्विवचन में, क्योंकि अगर एक छात्र होता तो वहां पर आता छात्र है। ठीक है, तो ये पुल्लिंग का एक वचन है और पुल्लिंग का द्विवचन हो गया छात्राऊ, और पुल्लिंग का बहुवचन क्या हो गया छात्राहा। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। उसी प्रकार कपोता यानी कि कबूतर, पुल्लिंग है बहुवचन है। चटके यानी कि दो चिड़िया की बात हो रही है, स्त्रीलिंग द्विवचन। नासिका नाक हो गई, स्त्रीलिंग एक वचन। मित्रानी बहुत सारे मित्र हो गए, नपुंसकलिंग बहुवचन। मित्र मित्रे मित्रानी नपुंसकलिंग। अमरे नपुंसकलिंग है द्विवचन है। नेत्रे नपुंसकलिंग है बहुवचन है। उद्यानम नपुंसकलिंग है एक वचन है। चक्रम नपुंसकलिंग बहुवचन। और नपुंसकलिंग पहचानने की भी तरीका ये है, एक तो चलो पता ही है आपको पहिया है नपुंसकलिंग का शब्द है, स्त्रीलिंग नहीं है पुल्लिंग नहीं है। और एक शब्द को पहचानने का तरीका है म लगा हुआ है लास्ट में और हलंत लगा हुआ है, यह नपुंसकलिंग का शब्द है। अगर नपुंसकलिंग का द्विवचन पहचाना तो चक्रे और बहुवचन पहचाना तो चक्रानी। ठीक है, अब आ जाइए क्रिया का मूल धातु से मिलान करना है। पढ़ना को पठ कहते हैं, लिखना को लिख कहते हैं। इसी प्रकार सबके आगे मैंने उन धातुओं के आगे क ख ग लिख दिए हैं, आप देख लीजिएगा। थर्ड क्वेश्चन में उचित क्रियापद भरने हैं। अच्छा, बालक एक है पुल्लिंग का तो बालक पठती, ठीक है, नहीं लड़की के लिए बालक पठती। उसके बाद पतंती, पत्ते बहुत सारे गिरते हैं तो पतरानी पतंती। धावंती, धावंती बहुत सारे दौड़ते हैं तो ते धावंती। गर्जंती, शेर बहुत गरजते हैं तो सिंघा। नमती सा नमती पहला। क्रीड़ता है ते क्रीड़ता है, यानी कि दो लोग खेलते हैं तो ये ते आ किस किस लिए आ गया, स्त्रीलिंग के लिए आ गया, दो लड़कियों के लिए आया ते। ठीक है, पठता है छात्राऊ हो गया, नमता है तऊ हो गया। क्लियर। उसके बाद बहुवचन में बदलना था स पिबती, तो स का बहुवचन होता है स तऊ ते, ते पिबती का हो गया पिबंती। सा पठती, सा का हो गया बहुवचन ता, पठती का हो गया पठंती। पुष्पम विकसती, पुष्पम का बहुवचन पुष्पाणी, विकसती का विकसंती। कोकिला कूजती, कोकिलाहा कुजंती। इसी प्रकार से ये सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दिए आंसर लिखकर। वाक्यों को शुद्ध करना है बच्चे, वाक्यों को शुद्ध करने के लिए देखना है कि कर्ता के साथ क्रिया सही लगी है कि नहीं। बालऊ, अब बालऊ दो बालक थे द्विवचन के, पठता आना था, पठती लिखा गया था, इसलिए करेक्ट करके पठता कर दिया। फलानी बहुवचन का है तो पतंती आना चाहिए फिर उसके साथ, है ना। पतंती के स्पेलिंग थोड़े से ना वो हो गए हैं बेटा, इस प्रकार से आपको पतंती लिखना है।
ठीक है। छात्रा लिखती, लिखती तो छात्रा तो बहुवचन है, लिखंती आएगा। अश्वौ दो घोड़े हैं तो धावता आएगा। उसी प्रकार खगै कुजंती, खग तो एक ही है पक्षी तो कूजता है, कूजती आएगा। तऊ के साथ द्विवचन में नमता आएगा। सा क्रीडता है मतलब सा क्रीडती और पुष्पानी विकसंती। उसी प्रकार स पठती, स नमती, स वदती, स खादती, तऊ के साथ लगा के दे दिया, ते के साथ लगा के दे दिया। क्रियाकलाप एक्टिविटी में अब अगर देखा जाए इमऊ खादता तो इदम का सर्वनाम का रूप है तो इमऊ, इमऊ आ जाएगा खादता के साथ। नर गच्छति, नर गच्छति आ जाएगा, एक वचन है पुल्लिंग। ते हसंती बहुवचन हो गया पुल्लिंग का। कुजंती खगा कुजंती हो गया। खेलता है, दो लड़कियां खेलती हैं तो बालिके खेलता है। विकसंती पुष्पानी विकसंती और फलम पतती एक फल है और धावता है अश्वऊ धावता है। कार्यपत्रिका एक, write according to the example. तो पहले में उसने लिखा शुका है एक तोता, दो तोतों के लिए शुकाऊ और बहुत सारे तोता के लिए शुकाह। उसी तरह पिक एक कोयल के लिए, दो के लिए पिकाऊ और पिकाह अनेक कोयलों के लिए। वानर का मतलब होता है बंदर, दो बंद, दो बंदरों के लिए वानराऊ और बहुत सारे के लिए वानराह। कुकुरा मतलब कुत्ता, कुकुराऊ कुकुराह। रमा रमे रमा। उसी प्रकार स्त्रीलिंग की सारी विभक्तियां चलेंगी, शाखा शाखे शाखा, चटका चटके चटका, कन्या कन्या कन्या। अब नपुंसकलिंग की पुष्पा पुष्पे पुष्पानी, पात्रम पात्रे पत्रानी, पात्रम मतलब बर्तन, रूपेकम रूपेके रूपेकानी और पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानी। उसके बाद आ जाइए धातु रूपों को अर्थ के साथ मैच करना था। पठती, अब बालिका पठती, ठीक है। गायावै गाती हैं, कौन? लड़कियां गाती हैं, है ना। तो गायावा में आप लड़कियों की जगह आप क्या लिख सकते हैं, लड़कियों के जगह आप लिख दीजिएगा। लाइए आपको टेबल बना के दिखा दूं यहाँ पर, जिस तरह टेबल होता है। उत्तम पुरुष का टेबल लिख रही हूं मैं। अहम, अवाम, वयम, ठीक है। गायामी आता है अहम के साथ, गायावय आता है आवाम के साथ और गायामय आता है वयम के साथ। तो यहाँ पर आवाम लिख दीजिएगा, आवाम गायावय, हम सब गाते, हम दोनों, हम, हम दोनों गाती हैं। नीचे फिफ्थ एग्जाम्पल के साथ मैच की है। धावंती, लड़के दौड़ते हैं, बालकाः धावंती। तिष्ठति, स तिष्ठति, ठीक है, या नर तिष्ठति कुछ भी लिख सकते हैं, आदमी बैठता है, ये तिष्ठति, ठीक है। हसंती, अब हंस कौन रहा है, हसंती बहुत सारी लड़कियां हैं ये, तो बालाह हसंती लिख सकते हो आप, ठीक है। और ब-, बाकी कुछ बचा ही नहीं। धावंती तो आपको पहले ही बता दिया, बालकाह धावंती, ठीक है, आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। चलिए उसके बाद शब्दों को उचित वर्गों में लिखना था। अकारांत का मतलब होता है पीछे अ का साउंड आ रहा हो, तो सैनिक में क में अ का साउंड आ रहा है, नर में नर, तो र में अ का साउंड आ रहा है, छात्र त्र अ का साउंड आ रहा है। आकारांत में बड़े आ की मात्रा पीछे आती है तो वो लगा दिया। इकारांत में छोटी की मात्रा आती है और उकारांत में छोटा उ आता है, तो सारे शब्द उचित वर्गों में लिखकर दे दिए, ठीक है।
वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, बार बार बोलती हूँ, वीडियो देख लेती हूँ लाइक नहीं करते हो, और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। निम्नलिखित वाक्यों को बहुवचन में बदलना है। पत्रम पतति, तो पत्रम का बहुवचन क्या होता है? पत्रम पत्रे पत्रानी, पत्रानी लिख दिया। पतति पतता पतंती, पतंती बहुवचन लिख दिया। सा ते ता, ता हो गया आपका बहुवचन। क्रीडती क्रीडता क्रीडंती, क्रीड क्रीडंती आपका बहुवचन। बालय धावती, बालय बालऊ बालाह, तो बालाह धावंती आ जाएगा। बालय बाले, ये देखिए बालय का बालय एक लड़की के लिए, दो लड़कियों के लिए बाले, और बहुत सारी लड़कियों के लिए बालाह, ठीक है। खगै कूजती, एक खग कूजता है तो बहुत सारे कूजते हैं, खगा कुजंती। कुकुरा कुकुरा खदंती। यहाँ पर आपका चैप्टर फोर, यहाँ पर आपका चैप्टर फोर फिनिश हुआ है, चैप्टर सिक्स रह गया, वो भी जल्दी अपलोड करेंगे। अनुवाद रिटर्न में अगर आपको चाहिए तो आप ये देख सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। बार बार बोलती हूँ एक बात, लेकिन फिर भी बच्चे भूल जाते हैं। आपकी पूरी बुक अपलोड हो चुकी है सिक्स सेवन एट की, तो आपके भाई बहन अगर पढ़ते हैं जिनके पास Anandam Sanskrit पाठ्य पुस्तक है तो प्लीज़ उन्हें वीडियो शेयर करिएगा, क्योंकि हिंदी लर्निंग चैनल पर Anandam Sanskrit पाठ्य पुस्तक पूरी हो चुकी है। Good bye students.